हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने सीटो चैनल पे आज हम लोग इस वीडियो में स्सी सीजियल दुहजार तैस सतरो जुलाई दुहजार तैस के ठर्ड शिप्ट के मैथ के पेपर को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे के टोटल 25 क्वास्टन है इस 25 को सॉल्व करने का सही तरीका क्या होता है इस वीडियो में आप जानेंगे कि एक्जाम में कैसे मैथ के पेपर को शॉल्व करना चाहिए कम से कम समय में तो आप इस वीडियो पे वीडियो को अंतक ज़रूर देखिएगा हर एक question important है अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को जरूर subscribe कर ले क्योंकि मैं यहाँ पर इस चैनल पर आपको SSC CGL का जो previous year की question का paper के solution का स्री चल रहा है जिससे 17 पहले जितने भी exam हुए है उस सभी का solution में इस channel पर करवा करके डाल लिया हूँ जिसका मैं playlist भी बना दिया हूँ वहाँ पर जाकर क्या playlist से जो वीडियो नहीं देखे हैं देखना चाहते हैं तो जाकर के देख सकते हैं तो चल यह हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं हमारा पहला question है trigonometry से कहा गया है इफ एक कॉट ठीटा पलस बी कॉसिक ठीटा एज इक्वाल टू पी है तो बी कॉट ठीटा पलस एक कॉसिक ठीटा एज इक्वाल टू कीव है हमें निकालना है पी स्क्वाइर माइनस कीव स्क्वाइर का पी स्क्वाइर माइनस कीव स्क्वाइर के भेलू निकालना है देखिए इसका दू तरीका है तो एक तरीका यह है कि ठीटा का भेलू कुछ पूट कर लिजिए और इसको पी का भेलू आजाएगा क्यू के भेलू आजाएगा यहां से पी स्क्वाइर माइनस कीव स्क्वाइ लिए यहाँ को हुआ हरे पिल्द देखिए पर निए वाल पार्ट लिख रहा हूँ एस्क्वाइर कॉसे एक स्क्वाइर ठीटा क्योंकि तुए भी वना बाट जि तो यह वहाला पास, यह वह भी ऐस्क्वाइर हो जायं histories अगर Most अगर common लेते हैं minus A ये क्या हो जाएगा कॉसेक स्कॉरइट ठीटा गाएगा पर दोस में कॉसेक स्कॉरइट ठीटा माइनस देखिए कॉट्ट अश्कॉरइट ठीटा ये स्कॉरित हम लोगों ने common लिया है फिर इसमें देखिए इसमें भी क्या है बी असकॉरिक को विए स्क्वाइल को कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा है कौसेक स्कॉयर ठीटा- नहीं प्रश्वार्ट कितना होता है वन होता है तो देखे तो यह हो गया A2 तो A2 इन्टु इसका भिलू 1 यह A2 मैंस में है फिर पलस देखें B2 इसके अंदर में कोसे के स्क्वार्ट का रचा हुआ है तो इन्टु मतलब आंसर क्या होजागा B2-A2 मतलब B2-A2 आपका अंसर ह पाफे ही आसान कोश्चन हे कहले माइनस ए स्कुरेड माइनस बी ए स्कुरेड माइनस शीए स्कुरेड का भेलू पूछार के देखिए आपको पता होगत है फर्मुला से 2 AB PLUS BC PLUS CA लिख सकते हैं या फिर अगर नहीं तो देखें A PLUS B PLUS C के हॉल स्कार्ट फर्मुला क्या होता है A SQUARE PLUS B SQUARE PLUS C SQUARE PLUS 2 AB PLUS BC PLUS CA फर्मुला होता है तो इस पार्ट को हम इधर लेएंगे तो वहीं पार्ट क्या हो गया है माइनस में हो गया है इक्वाल टू यह पार्ट बाचार जिसमें कुछ करना नाजी था यह सिर्फ फर्मुला आपको याद होने चाहिए था देखिए क्वेस्ट नमबर 3 को देखिए Study the given table and answer the question that flows देखिए The table shows the classification of 100 students based on the mark obtained by them in the aesthetics and mathematics examination out of 50 देखिए 50 में से 50 में से कितने marks लाया है 100 student का data math और aesthetics में दिया हुआ है ठीक है देखिए subject में दिया है कि 40 और 40 से उपर लाने बाले चात्र कितने हैं तो math में 8 को चात्र है और aesthetics में 5 चात्र है 30 और 30 से उपर लाने बाले चात्र कितने है math में और aesthetics में दाटर दिया हुआ है question पुछा गया If at least 60% marks in mathematics are required for pursuing higher studies in the mathematics then how many students will be eligible for pursuing higher studies in mathematics मतलब कहा गया है अगर higher study करना चाता है को math में तो 60% marks required है तो math में 60% marks का मतलब क्या है देखिए total marks कितना है 50 marks का है 50 marks का 60% marks कितना हो जाएगा 30 marks 30 marks कम से कम यह cut up mark है higher education के लिए mathematics में देखिए 30 और 30 से उपर बाले कितने percent चात्र है देखिए 30 and 30 से एभव math में कितने चात्र है तो 33 चात्र जो है कि math में higher education के लिए pursue math में कर सकता है तो 30 a number of student है अगर हमसे पूछा गया है इसका आंसर समझ में आ रहा है आप लोगों को अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक प्यार कोमेंट को सब्सक्राइब कर लिया किजिए अगर समान को 85% पे बेचा जाता है तब इसको 29,750 में बेचता है मतलब मार्क प्रैस पे इतना का डिसकांट हो गया तो अगर हम यह बोल दें इसका मार्क प्रैस कितना है अगर निकालना हो 85% पे इतना तो अगरेट परसंट इस इक्वल टू इतना हो जाएगा तो इसको 85 से डिवाइट और हंडेट से मल्टिप्लाइ मतलब सत्र से डिवाइट और 20 से कि मल्टिप्लाइ कर लिए देगे सत्र से काटिए सत्र एकम सत्र किता सब्सक्राइब बारह एक सत्र सत्र हो जाएगा तो 12 परसंट का गेन होता है gam देखेंग 10 पर्शेंट का गेन रोपाया है मतलब इसको 38 रुपाय पांचे 35 तिरपल जीरो आ जाएगा ठीक है अब देखिए 25 को इससे मल्टिप्लाइ कर लिजे कितना जाएगा ठीक है गॉस्चन नमबर 5 को देखिए गॉस्चन नमबर 5 में क्या है प्रतीमा और दिख्षा प्रतीमा क्या है छोर के काम को चले जाती है तो पहले क्या करना होता है इसका हम लोग अब कहा गया है कि प्रतीमा चार घंटा अकेले काम को करती है एक घंटा में तीन यूनिट काम करती है चार घंटा में कितना इट कर देगी 12 यूनिट काम को कर देती है बच गया कितना काम तो 18 यूनिट काम अभी भी बचा हुआ है ये काम छोर के चली जाती है तो बचा हुआ पूछ रहा है बचा हुआ काम दिख्षा कितने दिन में कर देगी और कितने घंटे में कर देगी देखिए एक घंटे में दो यूनिट क की तरफ बढ़ते हैं question number 6 देखिए what is the volume of the of a cube the perimeter of one face of the cube is 40 cm मतलब perimeter cube का 1 face का मतलब 1 square होता है मतलब फोरे जो कितना है 40 cm मतलब फोरे मतलब फोर इंटु भुजा तो भुजा कितना जाएगा 10 cm आग यात हमें निकलना है volume क्यूब का volume क्या होता है भुजा का क्यूब है न मतलब 10 का whole cube करेंगे क्या जाएगा 1000 यह तो काफी आसाम था question number 7 को देखिए एक और aesthetic सवाल है देखिए aesthetic के सवाल में आपका calculation fast होगा उतना ही जल्दी question को आप solve कर सकते हैं देखिए the following table gives the information of the number of the student in 1000 placed in the 5 different company during six different year में सभी company में किस company में कितना employee है उसको data को दिया गया है पूछा गया what is the difference what is the difference between the student placed in companies in the year 2014 or 2012 में सभी company में जो student के बीच का difference पूछा गया है इसके और इसके बीच का difference मतलब इसका total minus इसका total की जाएगा ता आपका answer आ जाएगा तो देखिए जगा आपका answer आ जाएगा question number 8 को देखते है question number 8 में है one quality of rice at 45 rupees per kg is mixed with another quality at a certain rate in the ratio 3 ratio तो में यह 45 वाले का है इसका cost हमें नहीं दिया हुआ है दोनों को मिला जाता है तो 50 rupees per kg पे क्या है if the mixture so far worth हो जाता है 50 rupees per kg what is the rate of the per kg second quality का जो rice है उसका per kg कितना cost है और निकालना है 50 rupees per kg हो जाता है तो कितना cost हो जाएगा total cost देखे 5 unit हो जाएगा तो कितना जाएगा 57.5 देखे काफी आसान से बनाएंगे तो काफी आपको आसानी से clear हो जाएगा ठीक है एक circle है ठीक है एक triangle को circumscribe कर रहा है जिस तरह का एक triangle है triangle का size दिया है 16 30 और 34 देखे एक triplet बन रहा है इसका मतलब क्या हो गया होगा वह diameter होगा मतलब यह करन है या पि जो hypotenuse 34 cm का वह क्या है diameter है diameter का मतलब क्या हो गया इसको अगर हम हाप कर लेंगे तो हमारा radius मतलब 17 unit जो हमारा radius निकालना था वह आपका आ रहेगा तो कुछ भी नहीं था सिर्फ concept आपको clear होता तो आप असानी से को solve कर सकते थे question को देखते देखे बहुत interesting question है यह how many of the following number इसका मतलब क्या हो गया देखे यह इसको क्या बोलेंगे हम 11 into 12 मतलब 11 into 12 बहुत सकते हैं 12 इसे हैं 3 इंटू 4 इन्टू इसे गोंद यह मतलब मतलब होगा वह त्री से डिवीजवल होगा वह अलेवन से लोगा सपहलों करते हैं इसमें यह चला गया देखिए 70 है लास्ट में तो क्या होगा फॉर से नहीं कट पाएगा यह भी नहीं है देखिए बचा कौन-कौन सा एक दू तीन और चार नमर आपके बच गए है मतलब क्या है चार आपका क्रेक्टर आंसर होगा सिर्फ क्या करना था हम लोगों को चार से चेक कर लिए और बाकि दो क्यों को बच गया नमर इसको तीन और अलेबन से भी चेक कर लिए वह दर्टाल चार नमर आईसे हैं चार नमर कॉन-कौन-कौन से हुए तो चार नमर आपके देखिए एक हो गया एक 924 हो गया एक 980 हो गया और एक आपको 14 सा बावन यह चार नमर है जो की 132 से डिवीजिवल है मतलब डिवीजिवलीटी रूल आपको पता था तब इसको आसानी से स्वालों कर सकते हैं देखी कॉस्टर नमर 11 में इन और कंस्टिक्वेंशी 90 परसेंट और टोटल नम पूल करता है ठीक है उसमें कहां गया आए कोचन देखिए 15 परसेंट ऑफ दबहों कास्ट वेर डिकलियर इन वहलीट मतलब अगर सौब वोटर थे 90 गों दिया उसमें से क्या होता है कि 15 परसेंट तो क्या हो जाता है इसका 85 परसेंट क्या हो जाएगा वहलीड भोंट रह ज 60 परसेंट किसको मिलता है जीता को मिलता है जीता को जो इस तरह से यहीं भेलू कितना दिया है यह 1 2 0 से 2 0 से यहां पर 2 0 हो जाएगा आपका सीधा चैया अपगा है देखे आप इसको नो से कपार काट लीजे तो क्या होगा दस नवा नौएक दस हो ठीक है दस नवा नम नभी नौदो नी अठार ठीक है एक ती धिहान दखेंट्ट इहांट परसेंट्रुए इसकास एक पे 3, 4,0 इसको आप डिभाइड कर लिजेगा, कितना से तो 5 से जो आपका दिभाइड कर लेगा यहांब दस लाख मतलब 12 मैं है, और 16 क्या है कि ब्च है किसी भी काम को पांच दिन में कर लें त परAudi काम को हिस्तास निकल लेंगे, फिर क्या है 13 men 13 men और 24 boy काम को कितने दिन में कर लेता है तो पुछा गया है 29 men और 22 boy काम को कितने दिन में complete करेगा तो यहां सब एक relation आजाएगा में और boy के बीच का तो आप निकाल देखें 12 पांसे multiply करेंगे साथ और यह त्यर्चों का बावन अधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा एट एम ठीक है इसी तरह से इधर देखिए 96 हो जाएगा और यह सी मतलब 16 boy ठीक है मतलब एक man is equal to 2 boy मतलब एक आदमी जितना काम करता है उतना ही काम दो बच्चा मिल के करता है दो लरका मिल के करता है ठीक है हमें क्या कहा गया है 29 में देखें यहां पर हम लुक कर सकते हैं मतलब 29 में को हम क्या लिखेंगे 29 में को हम लो लिख सकते हैं मतलब इसको 29 से multiply के मतलब 58 boy 58 यह हो गया प्लस 22 boy ठीक है मतलब 80 boy मिल करके का कितने दिन में करेगा कॉस्टन का जो निच्व क्या है असी कितने दिन में काम को करेगा तो यहां से देख लीजिए यहां पर कितना है 12 मैं और 16 घीक है 12 को दिख लेंगे फिर से इसको डॉपर लेगे इसको 24 24 प्लस 60 मतलब 40 वॉय काम को पांच दिन में करता है तो असी वॉय काम को कितना दिनी में करेगा simple है अधा time लगेगा मतलब अगर हम का अधमी को double कर देंगे तो काम क्या होगा समय क्या होगा अधा हो जागा इसका मतलब 5 बट्टे दो मतलब 2.5 days में यह complete करदेगा चलिए अब हम अगले क्वाश्चन नमबर 13 को देखते हैं अब एक कंटेंस 550 इन फॉर्म अप 50 पैसे 25 पैसे और 20 पैसे इन कोई देखे दो रेसियो तीन रेसियो पांच में है मतलब 50 पैसे का दो क्वांटिक दो यूनिट है 25 पैसे का तीन और 20 पैसे का पांच पैसे कितना है तो यूनिट मतलब एक तो दोनों की बीच का दिफ्रेंस निकालना है तो दोनों के बीच का दिफ्रेंस कितना हो जाएगा कुछ करना नहीं था इस तरह को आप देखे कभी कभी को घुमा देता है लेकिन को सबसे पहले समझने को सिस किया कि जिए उसके बाद ही स्वाल करें देखे कभी आसान था को सिर्फ ऑप्शन से अप इसको स्वालो कर सकते थे इसको नमर आप 13 हो गया लिए 14 को देखे 14 में क तो संटर को सेट का से Frost लिए उसके देखे इसलिएए उसके इसलिए उसका इसलिए समझान घी ke है root under जो center के वीच का difference, माइनस दोनों के मतलब r1 minus r2 का hall square, ठीक है? मतलब radius 1 और radius 2 का hall square, मतलब के c2 का hall square 26 कितना होता है? 666 minus दोनों के वीच का difference कितना हो जाएगा? यह 8, 8 का square 64, मतलब अगर हम मैनस कर देंगे, कितना हो जाएगा आपका अगर चार कोशने करें यह पूछा जाएगा टांस वर्षाल तो निकाना हुआ तो क्या निकलते आप इसे में इसको हम क्या कर लेते प्लस कर लेते तो आपका आपका आंसर वो आजाटा तो आजाटा त्रस वह आंशन का फर्मूला आपका यह आ जाता ठीक है अब देखिए question number 15 find the area of the sector of the circle with radius 5 cm and angle 60 देखिए area of sector क्या होता है ठीटा बट्टे 360 pi r square यह फर्मूला होता है एक फर्मूला से पूट कीजिए इसको पूट कर लिए रेडियस कितना दिया हुआ है इसको आप स्वाल कर लिजिए आपका आंसर आ जागा देखिए इसको एसे कर लिजिए ताकि आसानी से कल्कुलेशन हो जागा यहां से आपका ठीक है इसको आप कर लिजिए और आपका आंसर जाए देखिए इसको चार से मल्टिप्लाइब कर लिए कितना आपका आंसर जाएगा ठीक है सिस्टीन में क्या दिया हुआ है कि सिंपल सा एक एक एक्वेशन दिया है इसको सिंप्लिप्लिप्लाइब करके आपका आंसर निकाना देखिए पहले मल्टिप्लेशन यह मैनस 25 इंटू आट कितना जाएगा मैनस 200 ठीक है मैनस 25 मतलब मैनस 250 तो इसमें तो बहुत ही असान थ सिंपलेशन देखें कौस्चन नमर 17 दफ्रोड़क्ट और 277 एं 323 मतलब 217 और 323 का आपका मल्टिप्लिकेशन पूछा गया है तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर आप देखिए ऑप्सन में डिजिटल सम का यूज कीजिए और सौल कीजिए डिजिटल सम कैसे करते हैं मतलब 2111 का डिजिटल सम 2 मतलब 21 किसी का भी घीटल सम तीनों में से किसी का जीटल सम कितना हो गया दो नहीं आया है तो आपसे आपका वन करेक्ट होगा बीना चेक क्युएभी कर सकते हैं लेकिन अगर आप चाहे कि इसको आप calculate करना करना ही चाहे है कि 2077 है इन्टू डेके इसको बाद 3 से multiply कर लीजिए फिर 277 को 277 को अप फिर इक बार 20 से कर लीजिए फिर 277 को तिन से कर लिए जो आप concern होगा वो ही आप concern इसे भी आप सानी से कस ऐसे कर सकते हैं। बारे कॉस्चनमा 7 ट्रीगोन मैंतरी से है। बारे काॉस्चनमा 8 ट्रीगोना 3 त्रीक ड्रीकों ज्योचन में कहागा है। अगर कोश एकस ट्श ऊकटो सब सब का माइनस ऒमरेक्यक नाख मढता है है सभी साइन काश क। होता है सबस्क्राइट में क्या होता है यहां को सब्सक्राइब सबस्क्राइब होता है देखेगे लोग क। 180 degree plus something यह ना मतलब अगर हम cos x x is equal to minus 1 by 2 को में इसे लिए सकते हैं cos 180 degree plus 60 degree यह होगा cos 180 plus 60 value कितना हो जाएगा minus cos 60 cos 60 के value कितना होता है minus sorry 1 by 2 minus जाएगा तो ही होगा मतलब x के value कितना हो जाएगा 180 plus 60 मतलब 240 मतलब हमे 240 का value निकालना है यह simple है 1060 भी put का सकते है हम आपको यहाँ पर simplify कर देदा आपको आपको असानी होगा 180 plus 60 यह क्या है 180 plus 60 third quadrant में है 10 का 10 ही रहेगा मतलब इसका अनसर कितना जाएगा 1060 और 1060 भी लोग पता है root under 3 होता है तो कुछ थान नहीं इस question में थोड़ा सा दिमाला लगाना था और आपको solve कर सकते देखि एक परसंट जो है एक लोन लेता है 5% पर एनम simple interest से first year 5% लेता है and आगे जो है 0.5% से simple interest every year बढ़ते जाता है second year and onward after the four year he paid 4600 as a total interest to settle the loan completed how much has the loan देखि क्या करना है first year का है 5% लेता है third year कितना हो जाएगा 6% और fourth year कितना हो जाएगा 6.5% total interest कितना हो जाएगा देखिए 5 सारे 5 और सारे 6 12% बारा परसंट बारा चोटारा 5-23% क्या हो जाएगा इसका सिर्फ interest होता है तो interest अगर 30% इसको दिया हुआ है आपका 4600 तो आप से इसको मतलब यानि कितना हो जाएगा आपका 46 यानि कि 20,000 जो होगा इसका आंसर हो जाएगा मतलब 20 तो आप यहां से निकाल सकते थे देखिए नमबर 20 देखिए यह भी ट्रिगरिमेट्री से ही है कॉस A पलस B जो दिया है कॉस A, कॉस B, माइनस Sine A, Sine B तो कॉस 75 का भेलू निकालना है तो कॉस 75 को क्या लिख सकते हैं आप 45 पलस 30 डिगरी मतलब बस इस फर्मुला को पूट कीजिए और आपका आंसर आ जाएगा देखिए कॉस 45 मतलब कॉस 45 के भेलू 1 बाई कॉस 30 के भेलू कितना होता है इसको कितना हो जागा two और इसमें यही आपका अंसर होगा, मतलब यहाद भी जा सकते है कॉस 25 का भेलू यह होता है को देखिए कर लिजेगा तो आपका अंसर यह आ जाएगा ठीक है में तो नीचे रूट टू पर मल्टिप्लाई कि जागा था आपका अप्सन नमबर थीरी में जो आंसर है वही आपका आजागा कॉस्चन नमबर ट्वैंटीवन को देखिए ट्वैंटीवन में क्या कहागा एक कॉंस्टेबल राम है सोमेश एक चोर है उससे 225 मीटर पीछे है राम जो है 25 मीटर और सोमेश जो है 30 मीटर एक मिनट में दोरता है तो एक वाट टाइम विल दा कॉंस्टेबल राम क्याच दा थीव रो सोमेश देखिए 225 मीटर पहले क्या है आगे है तो दिश्टेंस माला यह हो गया दोनों के बीच का एक मिनट लगेगा इसको क्याच करने में ठीक है तब देखिए 25 से काट लिजिए तो कितना हो जाएगा आपका 5-24-20, 5-25-25, मत्ब 45-4, 45-4 मिनट लगेगा, अब इसको फ्रेक्सेर में करवाट किर, 11-1, 4, 11-1, 11-1, 15-15, 15-15, 15-15, 15-15, 15-15, आपका correct answer होगा, question number 22, देखिए, एक table है, जो कि 3000 रुपिया में खऴदा जाता है, और 32-100 रुपिया में बेचा जाता है, तो पुछा गया है, गेन और लॉश कितना का होगा सिंपल है बात इस समय बेचा है तो 200 रुपिया का गेन होगा 200 रुपिया का गेन होगा पसंटेज भी निकलना होता दो सवट्टे तीन सव खर देते पसंटेज आपका निकलके आचला हता सार्थक काम को करने के लिए कंपनी के द्वरा सार्थक जो है काम को बार दिन में कंप्लीट कर लेता जबकि मोहन इसी काम को 15 दिन में कंप्लीट करता है आपको होगा नहीं मतलब 6.67 डिज आपको लगेंगे तो भी आपका आँसर आजाएगा देखिए को देखिए को देखिए क्या है ए में वाकिंग अट इस्पीड अब टू 14 किलोमीटर पर आवर आप्टर एवरी किलोमीटर ही टेक्स डिस्ट फोर सेवन मिनट तो पुछा गया हाव मच टाइम विल भी टेक टू कवर अडिस्टेंस अब सेवन किलोमीटर मतलब देखिए हर देखिए किलोमीटर पे साथ मि लेगा मतलब कितना समय चक्के मतलब हरे सत मिनेट 42 मिनन तो इसका वाली से चला गया और 14 किलोमीटर परति आवर के स्वीड से गह इन कीलोमीटर हीं कितना तह मिन चक्रान तौन गया 12, 6, 72, 12, 5, 6, मतलब एक पुर्णाग, एक पुर्णाग, एक पुर्णाग, एक पुर्णाग, एक पुर्णाग, पाँच आपका correct answer होगा समझे के हम question को, question number 25 और last question को देखे, algebra का बहुती बेहतरिन सवाल है x plus 1 by x का भेलो minus 6 दिया हुआ है, हमें निकालना है x power 5 plus 1 by x power 5 algebra का बहुती संदार सवाल है, देखे, x plus 1 by x का भेलो, अगर a दिया होता है तो x plus 1 by x power 5 का फर्मुला क्या होगा, a square minus 2 into aq minus 3, इसको आप याद रखा किजिएगा ताकि आपको जाए समय नहीं लगे, minus a कर ले नहीं, कर ले जिएगा, तो आपका answer आजागा देखे, a square minus 2 मतलब, minus 6 का square, 36 हो जाएगा, minus 2 मतलब, 34 into aq मतलब, minus 6 का aq कितना होगा, minus 216, plus 3a, मतलब, minus, already हो जाएगा, minus, minus, कितना हो जाएगा, plus 6 हो जाएगा देखे, 34 को किसे multiply करना है हमें, देखे, minus 216, plus 18, मतलब, कितना हो जाएगा, minus, 198, 199, minus को हम ऐसे लिख लेते हैं, ठीक, plus 6 34 को किसे multiply कर देगे, इसको हम माल लेते हैं, 200, तो कितना हो जाएगा, देखे, 200 कितना हो जाएगा, 8600, हमने 2 से extra गुना करे तो इसको हम minus भी कर लेते हैं, plus 6, मतलब, 6800, minus 60, ये तो कितना होगा, 6732 होगा, ये minus में है, और plus 6, मतलब, 6732, plus 6 कितना हो जाएगा, minus 6726, इस तरह स आपका 25 के 25 कोचर हमने स्वालब करवा दिया है, तो चलिए इस वीडियो का अब हम लोग यहीं complete करते हैं, अगर आप इस चनल पे नए थे, तो जरूर चनल को subscribe कर लिजे, वीडियो को like कर दीजे, ठीक है, और एक पैरा सा comment भी कर दीजे, अगला वीडियो बहुत जल्द ही, नेक्स पार्ट में इसका ले करके आऊंगा इस चनल पे तरक लेप चनल को जरूर ही subscribe कर लिए, वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद,